Hello friends, Takshashila law academy Aliganj Lucknow में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है बिहार के लिए 2018 के इम्पोर्टेंट current affairs. तो देखते हैं, सबसे पहला महादलित विकास मिशन में 105 करोड़ रुपए का आवंटन। महादलित विका, विकास मिशन की जो स्थापना थी ये की गई थी 2008 में, 7 अप्रैल 2008 को। इसका उद्देश्य था अनुसूचित जाति के बीच में जो वंचित वर्ग है, यानी कि दलितों के बीच में भी जो महादलित हैं, उनके लिए तैयार योजनाओं को बनाने और क्रियान्वित करने के उद्देश्य से इसको स्थापित किया गया था। अब इसको स्थापित करने का एक और कारण भी है कि जो हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल हैं अनुच्छेद 38 और अनुच्छेद 46। अनुच्छेद 38 क्या कहता है? राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा। और अनुच्छेद 46 क्या कहता है? अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों और अन्य दुर्बल वर्गों के शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि करेगा राज्य। तो ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल में आते हैं, तो इसलिए इस मिशन को स्थापित किया गया था। तो इसमें 105 करोड़ रुपए की आवंटन किया गया था। ये पहला हमारा इंपॉर्टेंट करंट मिशन है, Current affair है। दूसरा हमारा Current affair जो इम्पोर्टेंट है वो है जो नीतीश कुमार जी हैं, उनको सत्यनिष्ठा के लिए पहला मुफ्ती मोहम्मद सईद पुरस्कार मिला था। ये सत्यनिष्ठा के लिए मिलने वाला पहला मुफ्ती मोहम्मद सईद पुरस्कार था। और मुफ्ती मोहम्मद सईद जो है पीडीपी के संस्थापक थे और दो बार जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री रह चुके थे। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ थी। अब तीसरा जो हमारे Current affair 2018 का इम्पोर्टेंट है वो है उत्तर कोयल जलाशय योजना। उत्तर कोयल जलाशय योजना क्या है? पहले तो उत्तर कोयल को समझ लेते हैं। उत्तर कोयल एक नदी है जो सोन नदी की एक सहायक नदी है और उत्तरी कोयल नदी पर ये परियोजना स्थित थी। इस परियोजना का जो उद्देश्य था वो क्या था? झारखंड के पलामू और गढ़वा जिले तथा बिहार के औरंगाबाद और गया जिलों में लगभग एक लाख ग्यारह हज़ार हेक्टेयर ज़मीन को सिंचाई प्रदान करना। तो इसके लिए 2018 में एक एमओयू साइन किया गया। किस किस के बीच में? जल संसाधन मंत्रालय बिहार और झारखंड राज्य के बीच में कि इसको हम लोग जो शेष कार्य हैं इसका वो पूरा करेंगे और इसके लिए 1622 करोड़ पॉइंट टू सेवन करोड़ का आवंटन किया गया। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। ये अब आप 2020 में है तो 2018 की बहुत सारी चीज़ें आप भूल गए होंगे, तो इसीलिए ये हम लोग आपको याद दिला रहे हैं। इसके बाद अगला था बिहार का स्थापना दिवस। बिहार का स्थापना दिवस जो होता है वो 22 मार्च 1912 को होता है। 22 मार्च 1912 को यह राज्य संयुक्त बंगाल से बनाया गया था। पहले बंगाल राज्य होता था, उसमें से बिहार को अलग किया गया था 22 मार्च 1912 को।
और 2018 में इसका 106वां स्थापना दिवस मनाया गया था। ऑलरेडी दो साल क्योंकि जा चुके हैं तो 108 हो चुके हैं। तो 108 अभी 2020 में मनाया गया था, पर 2012 में जो स्थापना दिवस मनाया गया था वो विशेष क्यों था? क्योंकि उस दिवस का जो विषय था वो था चंपारण सत्याग्रह की शताब्दी और दहेज एवं बाल विवाह का उन्मूलन। तो दहेज एवं बाल विवाह के उन्मूलन और चंपारण सत्याग्रह की शताब्दी के कारण 106वां बाल दिवस समारोह, Bihar स्थापना दिवस समारोह, जो कि 22 मार्च 1918 को मनाया गया था और 106वां था, तो वो विशेष था। तो उसकी थीम थी चंपारण सत्याग्रह की शताब्दी और दहेज एवं बाल विवाह का उन्मूलन। अब अगला देखते हैं। अगला है मधुबनी रेलवे स्टेशन से रिलेटेड। मधुबनी चित्रकला, जैसे कि आपको पता है, ये मधुबनी चित्रकला रंगीन पेंटिंग बनाने के लिए अद्वितीय ज्यामिति पैटर्न का उपयोग करने के लिए तैयार जानी जाती है। तो ये वर्ल्ड फेमस चित्रकला है। तो मधुबनी रेलवे स्टेशन को इससे सजाया गया है और इसको पुनर्जीवित किया गया है। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं कि मधुबनी रेलवे स्टेशन को मधुबनी चित्रकारी से सजाया गया। अब अगला ये इंपॉर्टेंट है, चौथा अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन। इसको राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नालंदा जिले के राजगीर में राज्य और सामाजिक आदेश धर्म धम्म परंपराओं पर चौथे अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन किया। यानी कि चौथा अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन नालंदा जिले में राष्ट्रपति कोविंद द्वारा उद्घाटन किया गया। और ये किस लिए होता है? राज्य और सामाजिक आदेश धर्म धम्म परंपराओं के बारे में डिस्कस करने के लिए। ठीक है, अब आप ये वाला एक इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद आता है Bihar सभ्यता द्वार। Bihar सभ्यता द्वार क्या है? Bihar सभ्यता द्वार एक पटना में बनाया हुआ स्मारक है जिसको दिल्ली और बॉम्बे के स्वरूप पर उद्घाटन किया गया मुख्यमंत्री द्वारा। और इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि इसमें महावीर, महात्मा बुद्ध, मेगस्थनीज, सम्राट अशोक के शिलालेख को शामिल किया गया और इसको इंडो गॉथिक शैली में बनाया गया है। ये आप इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। इंडो गॉथिक शैली में बनाया गया है। नीतीश कुमार जी ने इसका उद्घाटन किया 2018 में और इस पे मेगस्थनीज, महावीर, भगवान बुद्ध और सम्राट अशोक के शिलालेख हैं। अब इसके बाद अगला अगला हमारा जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी जो Bihar में हुई थी वो थी 12,000 हॉर्स पावर के लोकोमोटिव का उद्घाटन। लोकोमोटिव क्या होता है? जिस चीज़ से रेलवे में हम लोग ट्रेन का सफ़र करते हैं, इंजन को लोकोमोटिव भी कहा जाता है। तो 12,000 हॉर्स पावर जो कि बहुत ज़्यादा है, उसका अनावरण किया था नरेंद्र मोदी जी ने। और इसका बनाया किसने था? ये बनाया था मधेपुरा लोकोमोटिव फैक्ट्रीज।
लोकोमोटिव फैक्ट्री जो कि मधेपुरा में स्थित है, डीजल इंजन बनाने की, उसमें इसको बनाया गया था और इसकी जो पावर है वो बारह हज़ार हॉर्स पावर है, बारह हज़ार हॉर्स पावर, ये आप याद रखिएगा। अगला है नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का स्थापना। नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर, जैसे कि आपको पता है कि जो गंगा नदी है उसमें डॉल्फिन पाई जाती हैं, तो पटना में नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर जो कि भारत का पहला डॉल्फिन शोध केंद्र है, उसकी स्थापना के लिए प्रयास शुरू हो गए हैं। एशिया का पहला ऐसा केंद्र बिहार विश्वविद्यालय पटना विश्वविद्यालय परिसर में गंगा नदी के किनारे जल्द ही खोला जाएगा, ऐसा 2018 में ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट था। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि बिहार सरकार पाँच अक्टूबर, फाइव अक्टूबर को डॉल्फिन दिवस मनाती है। फाइव अक्टूबर इंपॉर्टेंट है, फाइव अक्टूबर आप याद रख लीजिए, उसको डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाते हैं। और पहला डॉल्फिन शोध केंद्र पटना विश्वविद्यालय में गंगा नदी के किनारे खोलने की योजना है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट है। अब अगला लीची से संबंधित, लीची का नाम सुनते ही सबके मुंह में पानी आ जाता है क्योंकि लीची बहुत ही स्वादिष्ट है और स्पेशली मुजफ्फरपुर की जो लीची है, समस्तीपुर, वैशाली, पूर्वी चंपारण और बेगूसराय, यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त तरीके से लीची की खेती की जाती है। और इसको 18 अक्टूबर 2018 को जीआई टैग मिला है। तो जीआई टैग मिला है शाही लीची को मुजफ्फरपुर में जो उगाई जाती है, और ये इस राज्य को मिलने वाला चौथा भौगोलिक संकेत जीआई टैग है। भौगोलिक संकेत भी कहते हैं जीआई टैग को, जीआई को जीआई टैग भौगोलिक संकेत। ओके, नाउ अब इससे पहले तीन और चीज़ों को मिला है, ये तो चौथा हो गया। सबसे पहले मिला था जार्डल आम, दूसरा है कटारनी चावल, तीसरा है मघई पान और चौथा हुआ आपकी लीची। तो ये आप याद रखें, शाही लीची को 18 अक्टूबर 2018 को मिला था जीआई टैग। अब इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट योजना, इम्पॉर्टेंट योजना जैसे कि नीतीश कुमार जी जो पिछड़े वर्ग हैं उनके लिए उन्होंने काफ़ी सारी योजनाएं लागू की हैं। इसी तरह से जो कन्याएं हैं उनके उत्थान के लिए भी उन्होंने एक योजना लागू की थी और उसका नाम था मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना। तो ये 2018 में लागू हुई थी, इसलिए ये एक इम्पॉर्टेंट, आपका करंट अफेयर है 2018 का, जो कि कभी भी पूछा जा सकता है। और इस योजना के लिए एक वर्ष में जो राशि का अनुमान था वो 7,221 करोड़ का था। और इस योजना को चलाएगा कौन? शिक्षा, स्वास्थ्य और सामाजिक कल्याण के लिए।
ठीक है, अब इसके बाद अगला करंट अफेयर, अगला करंट अफेयर है केला अनुसंधान केंद्र के बारे में। तो केला, केले का नाम सुनते भी बहुत सारे लोगों को केला बहुत पसंद होता है, जैसे लीची पसंद है, तो इसी तरह से तो पहला जो Bihar का केला अनुसंधान केंद्र है वो गोरोल वैशाली में स्थापित किया गया है। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय ने केले उत्पादकों की आय को दुगना करने के लिए अनुसंधान का कार्य शुरू किया है। ठीक है, तो गोरोल, गोरोल की तरह वो है वैशाली में, तो इसमें केला अनुसंधान केंद्र की स्थापना की है केंद्र सरकार ने। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है, 2018 में हुई है इसकी स्थापना, केला अनुसंधान केंद्र। अब इसके बाद एक और योजना के बारे में सुनते हैं। अगली योजना है मुख्यमंत्री आवास स्थल क्रय सहायता योजना। आवास मीन्स घर, तो घर के लिए प्लॉट खरीदने के लिए सहायता योजना मुख्यमंत्री ने लॉन्च की थी, मुख्यमंत्री आवास स्थल क्रय सहायता योजना। तो ये किसके लिए थी? ये है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए। अब इसमें करते क्या है, इसमें सरकार साठ हज़ार रुपये का अनुदान करती है, लोन दे, साठ हज़ार रुपये देती है खरीद के लिए, वित्तीय सहायता देती है, लोन नहीं देती है, वित्तीय सहायता देती है साठ हज़ार रुपये की। किसके लिए? भूमि की परचेज के लिए। अब भूमि आपने खरीद ली तो उसके बाद फिर आपको प्रधानमंत्री आवास योजना में, जो कि ग्रामीण प्रधानमंत्री आवास योजना है, उसके तहत आपको 1.2 लाख और मिलेंगे। तो टोटल एक तरह से दो स्कीमों को मिला के लोगों को घर प्रदान करने की योजना है। साठ हज़ार रुपये मुख्यमंत्री के द्वारा और एक लाख बीस हज़ार रुपये प्रधानमंत्री आवास योजना में। अब ये एक इम्पॉर्टेंट है, वैश्विक कृषि नेतृत्व पुरस्कार 2018। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय एक डिपार्टमेंट है, दूसरा वाणिज्य मंत्रालय के साथ में इन दोनों मिलके भारतीय कृषि खाद्य एवं कृषि परिषद ICFA द्वारा वैश्विक कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाता है और पुरस्कार भी दिए जाते हैं। वैश्विक कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन कौन आयोजित करता है? ICFA, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय एवं वाणिज्य मंत्रालय। तो इनके द्वारा ये कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन वैश्विक आयोजित किया जाता है। और इस बार ग्यारहवां सम्मेलन था जिसमें Bihar को सर्वश्रेष्ठ पशुपालन राज्य का पुरस्कार दिया गया। तो ग्यारहवां सम्मेलन 2018 में बुलाया गया था और इसमें Bihar को सर्वश्रेष्ठ पशुपालन का पुरस्कार मिला था।
अब अगला, ये भी एक इम्पॉर्टेंट है, ये हमारे Bihar की सफाई से रिलेटेड है। तो Bihar में पहला ठोस अपशिष्ट प्रसंस्करण स्थल, यानी कि जो जैविक कचरा होता है उसको खाद में बदलने के लिए पहला प्लांट लगाया गया है। और वो कहाँ पे लगाया गया है? वो लगाया गया मुजफ्फरपुर में। और मुजफ्फरपुर में Bihar में ये पहला शहर है जो पूरी तरह से कार्यात्मक अपशिष्ट प्रसंस्करण स्थल और पूरे उत्तर भारत में भी एकमात्र शहर है जो स्रोत पर सत्तर प्रतिशत सत्तर प्रतिशत अपशिष्ट पृथक्करण से ऊपर है। यानी कि सत, जो स्रोत है, स्रोत पे ये सत्तर प्रतिशत सत्तर प्रतिशत जो कचरा है उसको जैविक खाद में बदल देगा। तो ये इम्पॉर्टेंट है। तो पहला है और मुजफ्फरपुर में है। अब इसके बाद एक अगली योजना जिस जो यूपी के लोगों के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, ये है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हिंदुस्तान उर्वरक और रसायन लिमिटेड, इसके तीन कारखाने थे, गोरखपुर, सिंदरी और बरौनी। तो इसमें उर्वरक संयंत्रों के लिए पुनरुद्धार योजना को मंजूरी दी दी थी। और पुनरुद्धार योजना मतलब पहले ही बंद हो गई थी कंपनी, अब इसको दोबारा से रिवाइव किया जा रहा है। और इसके तीन कारखाने थे, गोरखपुर, सिंदरी झारखंड में और बरौनी Bihar में। और इसके लिए कौन सी कंपनियां आ गई हैं? इसके लिए एनटीपीसी, इंडियन ऑयल और उर्वरक निगम लिमिटेड और एचएफसीएल, इन सभी कंपनियों को मिला के एक कंपनी बनाई गई है जो इसको पुनरुद्धार करेगी। तो ये इम्पॉर्टेंट है। गोरखपुर में उत्तर प्रदेश में, सिंदरी में इनका कारखाना है झारखंड में, और बरौनी। तो आप याद रखिएगा इसका पुनरुद्धार योजना 2018। अब कुछ ऐप कुछ ऐप जो लॉन्च किए गए हैं। सबसे पहला स्वस्थ Bihar समृद्ध Bihar ऐप। ये Bihar सरकार ने लोगों की समस्याओं की देखभाल के लिए एक ये मोबाइल ऐप बनाया है, ठीक है। अब इसके बाद दूसरा ऐप जो है वो है बंधन तोड़ ऐप। ये इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा। ये है जेंडर अलायंस संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या निधि UNFPA की सहायता से ये बंधन तोड़ ऐप लॉन्च किया गया है। और बंधन तोड़ ऐप जो लॉन्च करने का कारण है वो है दहेज, बाल विवाह, घरेलू विवाह, घरेलू हिंसा और लैंगिक असमानता के खिलाफ राज्य भर में लोगों को संवेदनशील बनाना। तो पहले हमने देखा था कि जो Bihar दिवस का थीम था वो भी दहेज उन्मूलन है, और ये ऐप भी उसी तरह से महिला सशक्तिकरण की राह में एक और कदम है Bihar सरकार का। अब इसके बाद एक बड़ा इम्पोर्टेंट करंट अफेयर था 2018 का जो आप मिस नहीं कर सकते, तो वो था राजगीर में 70 फीट की बुद्ध की स्टैचू का अनावरण। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है। सबसे ऊंची जो प्रतिमा है बुद्ध की वो है कहाँ पे? डिस्किट मठ लद्दाख में 105 मीटर ऊंची, 105 फीट ऊंची मूर्ति है उधर। और यहाँ पे जो राजगीर में मुख्यमंत्री ने उद्घाटन किया है वो घोर कोटरा झील में 70 फुट ऊंची मूर्ति का अनावरण किया है और ये सेकंड हाईएस्ट बन गई है आफ्टर डिस्किट मठ। तो ये थे 2018 के करंट अफेयर। इसी तरह से हम 2019 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के लिए भी और 2020 के करंट अफेयर्स के लिए भी वीडियो बनाएंगे। आप हमारा चैनल देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you.